जय मातदी दोस्तो दोस्तो जयसा आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा था मेरे पार्मई हूस का काम चल गहा है इसकी बॉंडरी वाल का काम सारा पूरा हो गया है अब इसकी जालीо में glucose गुरेंट लगाना है और इसकी हमारे नीचे की सेट्रिंग का काम चालू होने वाला है नीचे का लिंटर जैसे ही पढ़ जाएगा उसके बाद फिर उपर की रूमों के दिवाल के चुनाईया होगी और उसके उपर फिर एक लिंटर पड़ेगा और उसके उपर फिर एक फ्लोर अर बनना यहां जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सारा मटेरियल घोड़े उपर से घुलाई करके नीचे ले आते हैं पूरे प्लॉट पर अभी समान बिखरा पड़ा हुआ है जब एक बार इसका काम खतम हो जाएगा तो पूरी जमिन को अच्छे से फ्लैट कराएंगे और इसको बहुत अच्छी तरीके स यह नीचे का खेत है इसमें एक स्टोर रूम निकलेगा और सीड़ी है नीचे सूपर को जाएंगे फिर इसके उपर दो फ्लोर बनेंगे मिश्टर साव हमारे एक छल्ले बना रहा है और रेता की धुलाई हो रही है इसमें दोगर आई है अब सेक्टरिंग का काम होना है तो लिंटर पढ़ना है बाउंडरी वाल जाली का काम लमसम खतम ही हो गया है के पर कि यहां एफरवरी का बहुत ही बारिस का और बरबारी का अलट आये हुआ है तो अब एक तारिक को काम बंध रहेगा यहां पर है यह हमारेternet पूरा हमारा तीन नाली का खेथ है तीन स्टेप में खेथ हैं तीन खेथ हैं टोटल इसमें साधे 7.700 जगा है यहां से यह भी कभी वह बहुत हिसेंदर आता है अभी काम सुरूर ही हुआ है भी काफी टाइम लग जाएगा भी बहुत काम पैंडिंग है इसमें मित्रो जब ये पूरा फार्माउस डेवलब हो जाएगा और जो मकान का काम खतम हो जाएगा तो बहुत ही ultimate view यहां से आएगा सामने की वेली का ना बहुत ही सुन्दर न जा रहा आता है देखो भोले ना आतने चाहा तो कल बारिस और फिर बरबारी का मज़ा भी देखने का मौका मिलेगा अभी लगे हुएं काम में अभी यहां से 360 डिगरी का वेली का view आता है और पीछे जर्ष्ट हमारे मकान के पीछे मुक्तेश्वर है और सामने में यह पूरी वेली और जंगल का भी वाता है यह देख रहे हैं सेफ्टी टैंक की यहां खुदा ही हो रही है यहां पर लेटरिंग का गड़ा बनेगा उसके बगल में सीड़ियां बनेगी अभी प्लिंथ वीम का काम कर रहा है मिस्त्री जमीन से हमने थोड़ी हाइट ली है तो फुटकी हाइट लेके उस पर वीम का काम चल रहा है सारी टाइबीम बन जाएगी पर नीचे वाले स्टोर रूम पर सेट्रिंग लगेगी और उस पर लिंटर पड़ेगा उसका सारे पीलर उपर उठेंगे फिर ग्राउंड फ्लोर उसके ओपर फिर एक फ्लोर और बनेगा आसमान देखो एकदम बारिस के जैसा लग रहा है अलर्ट का बताया हुआ है पहले से ही देखते हैं काफी दोर से बारिस नहीं हो रही थी इस बार बरबारी भी देखने को नहीं मिली है मौसम बदल रहा है बहुत ही अल्टिमेट भी आता है यहां से जे माता दी